हेलो फ्रेंदस वेल्कम टू यूटूब चैनल एंजिनियरिंग लेसन्स फ्रेंडस आज का हमारे टॉपिक है जो कि है रसी के ऊपर रसी मतलब क्या होता है रेफ्रिज़रेशन एंड एर कंडिशिन तो पहले हम बात कर लेते हैं रेफ्रिज़रेशन की तो refrigeration ये क्या है तो suppose हमारे पास ये एक system है अब हमें क्या करना है ये system को एक constant temperature पर maintain रखना है तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कि ये जो हमारा system है उसमें से हमें continuously heat को extract करते रहना होगा मतलब कि heat को remove करते रहना है और ये जो heat को हमने remove किया है उसे हम surrounding में transfer कर दिंगे और उससे क्या होगा कि जो surrounding का temperature है वो change हो जाएगा लेकिन जैसे कि आप जानते है surrounding बहुत ही बड़ा है इससे क्या होगा कि जो surrounding में change हमने provide किया है वो उसके लिए negligible हो जाएगा तो चलिए अब हम refrigeration की जो definition है उसको frame कर लेते है तो refrigeration हमने आपको भी बता है वो क्या है तो it is a process हमें पता है वो क्या है एक process है जिसमें हम क्या कर रहे है तो of removal of heat from the space हमने space में से पहले तो heat को remove कर लिया है फिर उसको क्या किया है and transferring the same the same मतलब heat को the same into the surrounding और उससे क्या हो रहा है तो हम कह सकते है where it makes little or no difference तो यह हो गए आपका simple definition of refrigeration चलिए तो अब बात करते है refrigerant की तो refrigerant क्या है तो जैसे कि हमने अभी बात किये refrigeration की उसमें क्या हो रहा है कि हम एक space को low temperature पे maintain रख रहे है by using some substance हमें कोई चाहिए जिससे क्या कर रहे है हमको heat को remove करने के लिए हमें कोई चीज तो चाहिए होगी तो वो चीज क्या है वो substance क्या है वो रहेगा आपका refrigerant मतलब की refrigerant क्या है वो एक heat carrying medium है वो ऐसा substance रहेगा जो आपके system में से heat को remove करता रहेगा और surrounding में transfer करता रहेगा तो हम उसे कैसे define कर सकते हैं we can say that it is a heat carrying medium और you can say substance which absorbs heat from the system जैसे कि आपको पता है हम क्या कर रहे है heat को absorb कर रहे है system में से to be cooled हम आड कर सकते है to be cooled फिर हम क्या कर रहे है उसे and rejects the heat to the surrounding मतलब कि हमें क्या करना है उस heat को reject कर देना है surrounding के अंदर तो इसके example है कैसे substance रहेंगे तो for example आपने name सुने होंगे CFC chlorofluorocarbon then है आपका ammonia NH3 then है freon and many more वो हम आगे discuss करेंगे जब हम एक special video प्रोवाइड करेंगे refrigerant के ऊपर चलिए तो अब बात करते है next topic की जो की है आपका air conditioning तो जैसे कि आपको पता है humans को always comfort में रहना पसंद है तो human को comfort देने के लिए यह system बनाए गई है और एक process बनाए गई है जिसका नाम है air conditioning तो human comfort के लिए हमें क्या-क्या चाहिए होगा तो human को mainly comfort के लिए क्या चाहिए होगा constant temperature चाहिए जैसे कि 25-27 degrees फिर क्या है air है जो हमारा उसमें humidity होनी चाहिए मतलब कि थोड़ा moisturis air होना चाहिए फिर होता है air movement air movement मतलब क्या होता है कि जो हुमारा रूम में air store है वो ऐसा कर वैसे रहेगा तो fall हो जाएगा मतलब की smell आएगा जो bad order होता है तो इसलिए हमें क्या चाहिए air moment को air को replace करता रहेगा और lastly हमें चाहिए होगा air cleanliness और you can say air purity तो उसे क्या होगा कि air में कोई microorganisms है या वो कोई bacteria है जो harmful होते है उसको भी हमें remove करना है तो जो कोई ऐसी process या कोई ऐसी system है जिससे यह सब हमें मिल रहा है हमारे comfort हमें मिल रहा है तो उस system कौन कहेंगे air conditioning तो उसे हम कैसे define कर सकते है it is a हमें यह सब साथ में चाहिए तो we can say it is a simultaneous simultaneous का meaning होता है एक साथ control हमें क्या करना है यह सब क control करना है control of हम पहला क्या कर रहा है temperature so control of temperature comma then air humidity so we can say air humidity or you can write air moisture then next क्या है air movement or you can write air control and lastly हम क्या कर रहा है and air cleanliness or you can say air purity so it is a simultaneous control of these factors तो यह हो गया आपका air conditioning इस वीडियो को जरूर से comment में review कीजिए और अगर आपको इस topic related या किसी और topic related doubts है तो भी हमें comment में बटाएए अगर आपको यह वीडियो helpful हुआ है तो जरूर से like करे और अपने friends को share करे और हाँ subscribe और notification on करना ना भूले टाकि आपको engineering topics related updates मिलती रहे क defending के अपर आपको यह वीडियो पर किसे और कि अपका यही आपको अपको यहां ती जरूर से के वेचिए और किसा रहे हैं कि यह जरूर आपको यह जरूर से के वेढ़ आपको